एक ही पराठे में मिलेंगे आपको कई पराठों का स्वाद। यकीन नहीं होता तो वीडियो को पूरा देखिए और आप इसको बच्चों के टिफ़िन में, हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये इतना हेल्दी और टेस्टी है।
हेलो दोस्तों, मैं हूं सुकू और आपका बहुत बहुत स्वागत है suku ki Veg Thali में। तो चलिए देर न करते हुए रेसिपी को देख लेते हैं, इसको मैं किस तरीके से बनाती हूँ।
तो इसे बनाने के लिए एक बड़े से बर्तन में हम लेंगे आटा। तो आटा कितना लेना है, जितने आपको पराठे बनानी हो उतने आटा लेंगे। इसमें डालेंगे हम कद्दूकस किए हुए गाजर को। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई प्याज और साथ ही में हम इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू को इस तरीके से कद्दूकस करके लिया हुआ है और साथ ही में हम इसमें डालेंगे पनीर। तो पनीर डालने से ये paratha और भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी हो जाएगा। और साथ ही हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। अब हम इसमें डालेंगे तीखेपन के लिए हरी मिर्च। तो मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, आपको मिर्च कितनी पसंद है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये कलौंजी, जिसको हम मंगरेला भी बोलते हैं, तो आधी चम्मच मैंने इसमें डाल दी है। साथ ही में हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच अजवाइन को। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है पराठे में, तो इसको आप ज़रूर डालें। और इसके बाद हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। तो नमक भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें कोई भी मसाला नहीं जाएगा। इतने ही मसालों के साथ ये paratha इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है ना कि अगर आपने एक बार इस तरीके से बना लिया तो आप बार-बार इसी तरीके से बनाएंगे। अब इसको क्या करेंगे कि बिना पानी डाले ही पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो सब्जियां हैं ना उसमें भी मॉइस्चर होता है और पनीर में भी मॉइस्चर होता है। तो पहले आटे को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, फिर लगेगा कि पानी की आवश्यकता है तभी हम इसमें पानी डालेंगे। तो जब तक मैं मिक्स कर रही हूँ, आप एक प्यारा सा कमेंट करके बताएं कि आप मेरी वीडियो को किस सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूं। और देखिए यहाँ पर मुझे लग रहा है कि थोड़ा पानी चाहिए, तो मैंने इसमें थोड़ा पानी डाल दिया और इसका एक आटा लगा के हम तैयार कर लेंगे। तो आटे को बहुत ज़्यादा गीला नहीं करें, नहीं तो ये बाद में हम जब इसकी रोटियां बनाएंगे ना या पराठे बनाएंगे तो बहुत ही दिक्कत होगी। अब इस तरीके से क्या करेंगे कि थोड़ा सा आटा लेंगे, उसके बाद सूखा आटा लगा करके और हम रोटी की तरह बेल लेंगे। अगर आपको इसी तरीके से सेंक लेना है तो आप सेंक सकते हैं, नहीं तो अगर आपको एकदम गोल चाहिए तो आप एक इस तरीके का कटोरा या डब्बा जो भी होता है ना जिसमें धार होता है, उससे आप इसको कट कर लें, तो इसका बहुत ही अच्छा शेप आ जाएगा इस तरीके से। तो नॉर्मली तो मैं इसी तरीके से बनाती हूँ, लेकिन अभी वीडियो बनानी है तो मैंने इस तरीके से इसको कट कर दिया ताकि ये देखने में अच्छा लगे। जल्दीबाजी में मैं इसी तरीके से बनाती हूँ। थोड़े से किनारे इसके फटे हुए रहते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर देखिए इसको भी मैंने बना लिया। अब चलिए इसको फटाफट से हम सेक लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तवे पे डाल दिया है ये पराठे को और जब paratha एक तरफ से सिक जाएगा ना तो इसको हम पलट लेंगे और फिर हम दूसरे साइड से इसको सेक लेंगे। और ऊपर के साइड में हम इसमें क्या करेंगे कि घी या फिर ऑयल जो भी आप खाते हो, जो पसंद हो, वो इसमें आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए, फिर दूसरी साइड से भी मैंने इसमें घी लगा दिया है। अब इसको उलट पलट करके दोनों साइड से हम अच्छा सेंक लेंगे। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दिया करें। इससे मुझे हौसला मिलता है कि मैंने रेसिपी कैसी बनाई है और अगर आपको पसंद नहीं आती है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, पेज को फॉलो कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं अच्छी अच्छी हेल्दी रेसिपी अपने पेज या चैनल पे देती रहती हूँ। अब इस तरीके से देखिए, दोनों तरफ से उलट पलट करके मैंने सारे पराठे को सेंक लिया है। चलिए अब हम मैं लगाती हूँ थाली। तो यहाँ पर मेरी थाली लग चुकी है नाश्ते की। इस तरीके से देखिए ये paratha कितना बढ़िया बना है ना, और साथ ही में ये टेस्टी भी बहुत है, इसके साथ ही हेल्दी भी बहुत है। आपने देखा इसमें मैंने कितनी चीज़ें डाली हैं जिससे कि ये paratha बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बना है। तो आप इस तरीके से बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, बच्चे सब्जियां नहीं खाते तो इस तरीके से इस पराठे को खा सकते हैं। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियों को ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ।